हे गाइस, तो अगर आपके पास बजट का कोई लिमिटेशन नहीं है, आपको एक अच्छा स्मार्टफोन बाय करना है तो then आप मेरे ख्याल से दो ही ब्रांड की तरफ देखोगे, या तो आप आईफोन लोगे या तो अगर आपको आईफोन नहीं पसंद, iOS नहीं पसंद, then आप एंड्रॉयड के अंदर सैमसंग के स्मार्टफोन प्रेफर करोगे। एंड अभी के समय पे सेल के अंदर भी सैमसंग की जो स्मार्टफोन्स है वो काफ़ी कम प्राइस में देखने को मिलता है, जिसके कारण भी लोग ज़्यादा सैमसंग के स्मार्टफोन्स प्रेफर करते हैं। बट जहां पे बात आती है Exynos प्रोसेसर के साथ, वहीं पे काफ़ी सारे लोग सैमसंग का स्मार्टफोन लेना पसंद नहीं करते हैं। तो इस वीडियो में बात करेंगे कि Exynos के साथ प्रॉब्लम क्या है एंड सैमसंग इस चीज़ को किस तरह से आगे ठीक कर सकता है। तो ये चीज़ शायद आपको पता ही होगा कि सैमसंग का जो flagship सीरीज है S series including FE series, Samsung दो प्रोसेसर के साथ हमेशा ही अपने स्मार्टफोन को लॉन्च करता है, एक Exynos प्रोसेसर के साथ, दूसरा Snapdragon प्रोसेसर के साथ। इंडिया की बात करूँ तो सैमसंग ज़्यादातर स्मार्टफोन्स स्पेशली अल्ट्रा को छोड़ के जो भी S series के अंदर है या फिर S series के प्लस या फिर FE के अंदर, वो हमेशा ही अपने स्मार्टफोन को Exynos प्रोसेसर के साथ लॉन्च करते हैं, जबकि उसी सेम फोन को अलग कंट्री के अंदर Snapdragon प्रोसेसर के साथ लॉन्च करता है। अब S21 FE के अंदर हमने एक चेंज देखा, सैमसंग ने सेम स्मार्टफोन को एक साल के बाद Snapdragon वेरिएंट के साथ लॉन्च किया, जबकि S23 FE के अंदर हमने ये चीज़ अभी भी नहीं देखा है। तो बात करें अगर Exynos प्रोसेसर की प्रॉब्लम्स के बारे में, तो सबसे पहला प्रॉब्लम है परफॉर्मेंस को लेके। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि सैमसंग अपनी स्मार्टफोन्स को दो प्रोसेसर के साथ लॉन्च करता है, एक Snapdragon के साथ, दूसरा Exynos के साथ। सपोज आपके पास दोनों स्मार्टफोन है, दोनों आपने नया नया बाय किया, दोनों फ़ोन के अंदर जब भी आप यूज़ करने लगोगे बिल्कुल सिमिलर टाइप का आपको परफॉर्मेंस मिलेगा। बट जैसे जैसे टाइम निकलेगा आपको देखने को मिलेगा कि Snapdragon जो स्मार्टफोन है आपका Snapdragon प्रोसेसर के साथ, उसका परफॉर्मेंस बिल्कुल कंसिस्टेंट है। जिस तरीके का परफॉर्मेंस आपको पहले देखने को मिलता था अब भी वैसा ही है। बट Exynos के साथ आपको कभी कभार lag फील होगा, एप्लीकेशन वगैरह क्रैश हो रहा है। अगर आप अपने फ़ोन में गेमिंग वगैरह करोगे तब आपको मालूम होगा कि उसके अंदर जो FPS है वो ड्रॉप हो रहा है। तो परफॉर्मेंस को लेके Exynos प्रोसेसर के साथ हमेशा से ही एक प्रॉब्लम रहा है। दूसरा प्रॉब्लम हो गया बैटरी लाइफ को लेके। अब सपोज आपके पास कोई ऐसा स्मार्टफोन है जिसके अंदर एक Snapdragon प्रोसेसर है, एक Exynos है, दोनों के अंदर सेम टाइप का चिपसेट लगा हुआ है, दोनों का आर्किटेक्चर लगभग सिमिलर है, 5 या फिर 4 nm के ऊपर बेस्ड है। बट जो Exynos है वो ज़्यादा पावर हंग्री होता है, क्योंकि उसे ज़्यादा पावर चाहिए होता है।
एंड एक चीज़ काफ़ी सारे Exynos यूज़र्स ने भी नोटिस किया है कि इसका जो आइडियल battery drain है वो काफ़ी ज़्यादा होता है कंपेयर करें अगर स्नैपड्रैगन प्रोसेसर्स के मुकाबले। अब आइडियल battery drain जिन लोगों को नहीं मालूम, अगर आपका स्मार्टफोन रखा हुआ है, कोई भी कॉल्स वगैरह आप नहीं अटेंड कर रहे हो, जस्ट रखा हुआ है बट आपका स्मार्टफोन ऑन है, तब भी उसके अंदर बैटरी है वो डाउन होता है। Exynos प्रोसेसर के साथ ये थोड़ा सा तेजी से होता है। इसी के कारण देखा होगा कि आपका फोन 50% चार्जिंग पे था, रात के सोते टाइम सुबह होते होते उसके अंदर 30 या फिर 35% हो चुका है। अब Exynos चिप के साथ नेक्स्ट प्रॉब्लम है हीटिंग इशू। Exynos प्रोसेसर्स एक और प्रॉब्लम लेके आते हैं जो कि है हीटिंग। जब आप अपने फोन में हेवी काम करते हो, लाइक कोई गेम खेलना या फिर कोई हेवी एप्लीकेशन रन करना, तो टेम्परेचर काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। इनफैक्ट अगर आपके फोन में Exynos प्रोसेसर लगा हुआ है एंड अगर आप छोटे मोटे कुछ काम भी कर रहे हो अपने फोन में, तब भी आपको हीट मतलब कि गर्म महसूस होगा एंड फोन का टेम्परेचर जैसे ही इंक्रीज होगा परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा। एंड ये तो तीन हो गया मेन Exynos चिपसेट के साथ प्रॉब्लम्स। इसके अलावा और भी काफी सारी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स है, जैसे कि network related issue, low light में फोटोज एंड वीडियोस के अंदर ग्रेन्स आना। बट अभी के अगर मैं बात करूँ तो S24 के अंदर हमें Exynos 2400 देखने को मिलता है एंड S24 Fe के अंदर Exynos 2400e, जो कि अगर मैं कंपेयर करूँ बाकी Exynos के मुकाबले तो ये ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव है, बट उस लेवल तक पहुंच नहीं पाया है, मतलब कि स्नैपड्रैगन प्रोसेसर्स के लेवल तक। बट शायद आगे चल के ये चीज़ फिक्स होने वाला है, क्योंकि सैमसंग प्लान कर रहा है अपना जो प्रोसेसर्स है वो TSMC से मैन्युफैक्चर करना। इसके रिगार्डिंग मैंने डिटेल में इस वाले वीडियो के अंदर बात किया हूँ, तो आप जाके इस वाले वीडियो को एक बार चेकआउट कर लेना। एंड बात करें अगर तो फिर Samsung Exynos प्रोसेसर को क्यों इस्तेमाल करता है अपने फ़ोन के लिए, मतलब फ़ोन्स के अंदर, तो ऑब्वियस सी बात है कॉस्ट कटिंग। तो सैमसंग का खुद का प्रोसेसर खुद की फैक्ट्रीज के अंदर सैमसंग मैन्युफैक्चर कर रहा है, जिसके कारण सैमसंग को यहाँ से कॉस्ट सेव हो रहा है। और सैमसंग स्मार्टफोन्स का प्राइस ऑलरेडी थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। अब अगर वो स्नैपड्रैगन से प्रोसेसर्स मंगवाएंगे तो इस बीच उसे भी थोड़ा सा ज़्यादा पे करना होगा एंड जिसके कारण फ़ोन का जो प्राइस है वो और ज़्यादा महंगा हो जाएगा, जिसके कारण Samsung Exynos प्रोसेसर को ही इस्तेमाल कर रहा है अपने फ़ोन्स में। बट एक चीज़ शायद आपने नोटिस किया होगा कि सैमसंग मिड रेंज सेगमेंट के अंदर कभी कभी कुछ फ़ोन्स स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ लॉन्च कर देता है, बट वो जो स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है वो आप देखोगे कि नया नहीं है, पुराना है। तो ये थे कुछ रीजंस जिसके कारण लोग Samsung Exynos चिपसेट को लेके थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड है।
बट होप आगे चल के ये चीज़ फिक्स हो जाए एंड हमें अच्छा सैमसंग के स्मार्टफोन्स देखने को मिले। इसके रिगार्डिंग आपके क्या ओपिनियन है कमेंट करके ज़रूर बताना एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.